अश्कार हम पंची उन्मुक्त गगन के यह कविता सेव मंगर सिंग सुमन की द्वारा लिखी गई है और इसका मैं आज आपको व्याख्या करके बता रही हूँ हम पंची उनमुक्त गगन के यहां पर पंची कह रहे हैं कि वो लोग उनमुक्त गगन यानि खुले हुए आकाश के उड़ने वाले हैं पिंजर बधना गापाएंगे यदि उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया गया तो वह गाना नहीं गापाएंगे और कनक तीलियों से टकरा कर यानि उस पिंजरे की जो सोने की तिलिया है उनसे वह टकरा करके और उनके पुलकित पंख तूट जाएंगे पुलकित पंख यानि जो उनके खुशनुमा छोटे छोटे पंख होते हैं वह तूट जाएंगे यानि कि पंच्छी यहां पर ये कह रहे हैं मनुश्य को संबोधित करके यह कहा जा रहा है कि हम खुले आकाश में रहने बाले हैं ट्रपया करके हमें पिंजरों में बंद ना कीजिए और हम पिंजरों में बंद रहे करके अपना जो मधूर गाना है वह नहीं गापाएंगे और पिंजरे की दिवारों से टक्रागर के हमारे खुशनुमापंक तूट जाएंगे फिर वह कहते हैं हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे कहीं भली है कटुकने बारी कनक कटोरी की मैदा से पक्षी कह रहे हैं कि वह तो नदियों का बहता हुआ जल पीने वाले हैं उन्हें किसी कटोरे में दिया गया जल अच्छा नहीं लगता पानी अच्छा नहीं लगता इससे अच्छा तो उन्हें भूखा प्यासा मरना लगेगा जब वहाँ खुले आकाश में उड़ेंगे उन्हें तो कटुक निम्बोरी यानि कड़वी निम्बोरी ही अच्छी लगती है क्योंकि वहाँ पर वहाँ खुले आकाश में खुमते रहते हैं उन्हें सोने की कटोरी में दी गई मैदा से वहा कड़वी निबोरी जादा अच्छी लगती है भली लगना यानि अच्छी लगना तो कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से सोने की कटोरी में जो मैदा से बना हुआ खाना दिया गया है उससे अच्छा तो उन्हें जंगल में मिलने वाली कड़वी नीबोरी लगती है स्वन श्रंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले फिर वो कहते हैं कि हमें जिस पंजरे में बंद कर दिया गया है सोने की चेन में हमें बांध दिया गया है स्वन श्रंखला यानि सोने की चेन उसके बंधन में हम अपनी उड़ान वगेरा सब भूल गए है हमारी जो उड़ने की गति उड़ने की स्पीड जो थी वह भी हम भूल गए है बस सपनों में देख रहे हैं तरुगी फुनकी परके जूले उनके लिए उड़ना एक सपने के समान हो गया है क्योंकि अब उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया गया है और उन्हें जो पर पर जूलना यानि अपने पंखों पर जूलते थे उनके लिए अब वो के वले एक सपना बन गया है एसे थे अर्मान की उड़ते उनके मन में यह भावना ही रह गई अर्मान रह गया इच्छा रह गई कि वो नीले आकाश में दूर तक उड़कर के जाते नीले नब की सीमा पाने या नि उन्हें ये इच्छा रहते थी कि वहां आकास में उड़कर के नीले आसमान की सीमा की खोज करें लाल कीरंड सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने वे कहते हैं यह हमारी जो लाल चोंच है उसे खोल करके हम अनार के दाने चुगना चाहते थे होती सी माहीन क्षितिज से इन पंक्खों की होडा होडे फिर वह कहते हैं यदि हम आकाश में खुले उड़ रहे होते तो हम इस चितिज से यानि आकाश से होड़ करते उड़ने की हम होड़ करते या तो चितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी या तो हम आकाश की सीमा से मिल जाते या फिर हम मृत्यों को प्राप्त हो जाते यानि मर जाते, दोनों में से एक चीज होती, लेकिन अभी हमारी जो उड़ने की इच्छा है, वह बिल्कुल भी नहीं है, हमारे केवल सपना बंद करके रहे गया है, क्योंकि हमें पिंजरे में बंद कर दिया गया है, फिर वह मनुश्यों को कहते हैं, कि नीड ना दो, चाहे तेहनी का आश्रे चिन भिन कर डालो, लेकिन पंख दिये हैं, तो आखुल उड़ान में बिग्ण न डालो, कि वह कहते हैं, कि हमारे हमें चाहे नीड ना दो, घोशला ना दो हमें, चाहे हमारा तेहनी पर घोशला नस्ट हो जाए, हमारा आश्रे जो जिसमें हम रहते हैं, जिस घर में हम रहते हैं वह भी मिटा दो लेकिन हमें पंक दिये हैं तो हमारी जो उड़ान है उसे मत रोको, हमें उड़ने से विग्न ना डालो यानि मत रोको और इस प्रकार से पंच्छी जो पिंजरे में बंद कर दिये जाते हैं उनकी आजादी का हनन होता है और इससे प्रयावरण भी प्रभावित होता है यही इस कविता में सिव मंगल सिंग सुमन जी ने समचाया है और आप देखेंगे कि सभी तरह की सुख सुविधाई पाकर भ करना चाहते हैं और वह चाहते हैं कि कड़वी निम्बोरी खाएं अनार के दाने खाएं और इस प्रकार से उन्हें अपनी खुले आकाश की उडाल बहुत प्यारी लगती है